हेलो एवरीवन, यहाँ पर एक सर का कमेंट आ रहा था, sir please make video on GIPCL, Ningaraj इनका नाम है। क्विकली इसके एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो गुजरात इंडस्ट्री पावर में आप देख रहे होंगे कि स्टॉक में आज जो रेजिस्टेंस देखने को मिली है, कल ही जैसी रेजिस्टेंस देखने को मिली है। यहाँ पे आप फॉर्मेशन देखें पहले तो स्टॉक एक पैटर्न के अंदर मूव कर रहा है और यहाँ पे चैनल बनते हुए नजर आ रहा है। ये कुछ फॉर्मेशन है स्टॉक की, ऊपर इस चैनल से जाके रेजिस्टेंस हर बार ही फेस करते हुए नजर आता है, तो इंपॉर्टेंट लेवल है। और साथ ही साथ आप देखें तो ऊपर की ये जो ट्रेंड लाइन है, यहाँ रेजिस्टेंस दिखाई, यहाँ भी रेजिस्टेंस दिखाई और साथ ही साथ यहाँ भी रेजिस्टेंस बन रही है। तो एक ऊपर का हर्डल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया और इसकी वजह से निकल नहीं पा रहा है। जब भी ट्रेंड लाइन के करीब पहुँचता है रिवर्सल बन जाता है और इसी वजह से स्टॉक को हर बार की तरह वहीं से रिवर्सल देखने को मिलता है। कल की बात करें तो कल स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट देने की कोशिश करी, but the same day reversal काफ़ी ज़्यादा था, सेलर्स एक्टिवनेस बहुत थी। आज भी स्टॉक में आप देखें तो ऊपर एग्जैक्ट सेम लेवल पे हर्डल आज भी फेस होती हुई दिखा है 231 के आसपास। तो यहाँ पे आप देखें कि अगर एक दो दिन और यहाँ पे रिवर्सल बनते हैं तो फिर यहाँ से स्टॉक घूमना शुरू कर देगा रिवर्सल के साथ, क्योंकि ये आपका सपोर्ट बनते हुए नज़र ये वाला आया। कल भी यहीं से आप देखें कि बुलिशनेस देखी, सॉरी परसों यहाँ पे आप देखें तो कैंडल ऊपर तक गई बट क्लोज भी इसी लेवल के आसपास हुई 224, 225, और आज भी देखें तो वहीं से बुलिशनेस हुई थी। तो 225 साइकोलॉजिकल लेवल तो सस्टेन कर लिया, बट ऊपर जो ट्रेंड लाइन का हर्डल है वो नहीं निकल पा रहा है कहीं ना कहीं। तो यहाँ पे आपका एक दो दिन अगर और ये मोमेंटम बनता है फिर से, तो यहाँ से फिर कहीं ना कहीं बायर एग्जॉस्ट हो जाएंगे और फिर स्टॉक धीरे धीरे करके नीचे आ सकता है। ये तो ही नीचे वाली बात कि नीचे कैसे आएगा, अब ऊपर जाने का क्या सीन रहेगा। तो ऊपर जाने के लिए स्टॉक को आप देखें तो ये वाला जो हर्डल है ट्रेंड लाइन का 232 इसका जो लेवल आता है ये सस्टेन करना बहुत ज़रूरी है। ये एक बारी सस्टेन अगर कर जाए और फिर जो रिसेंट का हाई हैगा ये वाला 237, ये अगर ब्रेक हो जाता है या यहाँ तक भी अगर पहुँच के क्लोजिंग दे देता है पॉजिटिव, तो फिर कहीं ना कहीं बायर्स में कॉन्फिडेंस रहेगा और उसमें फिर आप देखें नेक्स्ट डे एक बुलिशनेस देखने को मिलेगी। तो ऊपर की दिशा के लिए अपना बड़ा हर्डल है 237 और 237 अगर सस्टेन हो जाता है तो नेक्स्ट बड़ा हर्डल जो अपना रहेगा वो रहेगा 245, क्योंकि 250 का साइकोलॉजिकल लेवल नियर बाय हैगा, इसलिए तो ऊपर की दिशा में अपने सिर्फ ये दो ही टारगेट लेके चल रहे हैं अपन, तो ये अपने हो गए टारगेट्स। और यहाँ तक पहुँचने के लिए आप देखें अगर स्टॉक मोमेंटम पकड़ेगा ऊपर की दिशा में तो पहला हर्डल अब ये हैगा, एक तीन परसेंट में ये आएगा। नेक्स्ट आप देखें तो पाँच परसेंट के मोमेंटम पे स्टॉक को पहुँचेगा 237, और 237 सस्टेन होने के बाद ही आपको इसमें ये रहेगा, तब आप कॉन्फिडेंट हो पाएंगे कि हाँ अब स्टॉक में ब्रेकआउट हो चुका है। अभी ब्रेकआउट फेल हुआ है ये एक बारी, तो यहाँ पे अभी रिटेस्टिंग चल रही है, अगर कंसोलिडेशन सही रहता है तब निकलेगा, अदरवाइज यहाँ से रिवर्सल बनेगा जैसा कि पहले बना था। यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ तक स्टॉक आया था कंसिस्टेंटली पाँच छः दिन इसी लाइन के पास सपोर्ट बनाए रहे 166 के आसपास और सपोर्ट ब्रेक होकर स्टॉक सडनली नीचे पहुंचा था। तो यहाँ पे अभी अगर एक दो दिन रुका रहा है स्टॉक और कोशिश रहती है ऊपर की दिशा में तो, तो ठीक है, अदरवाइज़ यहाँ से ये लेवल टूटेगा जैसे 220 का तो स्टॉक नीचे आते हुए देखने को आपको मिल सकता है। और ऑब्वियसली यहाँ पे आप एक चीज़ और नोटिस करें तो ये गैप भी हो गया है, तो ये गैप फिलिंग भी होनी ज़रूरी है। तो ये गैप फिलिंग करने के लिए स्टॉक नीचे आएगा, तो अगर नीचे की दिशा में स्टॉक आ रहा है और नीचे की दिशा में अगर आप देखें तो स्टॉक इस लेवल तक आ रहा है यहाँ कहीं तक, तो फिर यहाँ कहीं एक्यूमुलेट करिए 180 के आसपास, तब आपको बेटर यहाँ से रिटर्न्स ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेंगे। क्योंकि यहाँ से फिर आप ऊपर की दिशा में फिर से जब चलेंगे तो रिटर्न्स आपके निकल के आएंगे 36% के, तब आपका एक्यूमुलेशन थोड़ा बेहतर रहेगा। अब बात कर लें कि स्टॉक में सपोर्ट कहाँ होंगे, तो सपोर्ट अपने रहेंगे कि स्टॉक आज की जो क्लोजिंग हुई है 224 के अराउंड हुई है, तो क्लोजिंग के लिए बाद अपना जो नेक्स्ट सपोर्ट कल के दिन बनेगा 220 रहेगा। 220 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अगर ब्रेक होता है तो 217 समवेयर हेयर, और जो नेक्स्ट लेवल अपना रहेगा वो रहेगा 213 के आसपास यहाँ कहीं। ये 213 अगर ब्रेक हो जाता है बाय एनी मीन्स तो स्टॉक में यहाँ पे आप देखें ये पूरे में स्टॉप लॉसेज होंगे, और स्टॉप लॉसेज के साथ यहाँ पे एकदम से एक रेड कैंडल आएगी और बड़ा फॉल बनना शुरू हो जाएगा। तो फिर अगर ये लेवल टूट गया 200 का यहाँ पे नीचे आने के बाद और 200 सस्टेन नहीं कर पाता है तो फिर आप सोच लीजिए नीचे तक ही आएगा स्टॉक 100%, क्योंकि यहाँ पे फिर कुछ रुकने वाला है नहीं। 200 का लेवल एक बड़ा लेवल है जहाँ पे बायर्स ही होंगे, अगर वो लेवल एग्जॉस्ट हो गए, बायर्स एग्जॉस्ट हो गए उस लेवल के, तो ऑब्वियसली नीचे ही आके मिलेगा आपको स्टॉक वन एट्टीज़ के आसपास। तो होपफुली आपको अब समझ आ गया होगा क्या कैसा मोमेंटम रहने वाला है आपका। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.